इसके अंदर आज हम इंशाला डिसकस करेंगे फोर्थ एर का सिप्लिट प्रोग्राम पेपर बी डिसकस करेंगे बटा आज तो हमारे पास बटा पेपर पैटरन है बी एसी और एडी पी फोर्थ एर पेपर बी यानि के पेपर टू टू क्वेस्टन आपने अटेंप्ट करने हैं बटा आउट आफ फोर विच प्रोवाइड यू थर्टी फोर मार्क्स ये हमें बटाएगा चैप्टर नमबर वन एंड चैप्टर नमबर एट आफ मैथमेटिकल मैथड बाई एसम यूसफ चैप्ट दुबारा सुन लें सैक्शन वन हमारे पास आएगा जिसमें आपने टू क्वेस्टन अटेंप्ट करने हैं आउट आफ फोर विच जो आपको चैप्टर नमबर टू चैप्टर हैं चैप्टर नमबर वन और चैप्टर नमबर एट बिटा दोनों ही Mathematical Method की बुक है सम यूसफ की उसमें से बिटा ये दोनों चैप्टर आपने प्रिपेर करने हैं उके उसके बाद आजें आप सैक्शन नमबर टू पे हमारे पास तू इसमें भी सैक्शन वन की तरह से तू कोईस्टन आपने अटेंप्ट करने हैं आउट आफ फोर विच आल प्रिपान वालों की बुक कि ये पर्चेस करें और टू कोईस्टन आपको वेक्टर अनलीसिस से आते हैं और तू क वेसंद आपको चैप्टर ए lin कैल्कुलस जैसे कि आपने फिर्ट इयर में चैप्टर एर तै नहीं डिसकस किया था वो नहीं पड़ा था तो आपने फॉर् attempt करने है out of 4 इसी तरह से section 1 के अंदर chapter 1 में से two questions आएंगे और chapter 8 में से two questions आपको आएंगे बटा तो आपने कितने करने है two questions attempt करने है out of 4 50% की इसमें भी choice है तो ये बटा 34 marks और 34 marks 68 marks यहां से हमारे complete हो जाएंगे बटा उसके बाद आजें बटा section number 3 पे which provide you 16 marks और इसमें आपने one question attempt करना है out of two यानि कि आपको दो questions आएंगे आपने एक question बटा attempt करना है ये हमारे पास चार chapters है बटा chapter number 3 chapter 4, 5 और 6 ये सारे के सारे chapters आपकी mathematical method की book है उसमें से आपने ये chapter सारे prepare करने हैं बटा सिर्फ एक chapter ऐसा है calculus का जो आपने इस section के लिए chapter 8 ready करना है बटा बाकी सारी सारे के सारे chapters आपके mathematical methods के और vector analysis की book से आएंगे बटा ओके तो ये तीन हमारे पास section आगे section 1 section 2 section 3 last section बटा section 4 आपके पास है इसमें भी दो question आपको आएंगे आपने a question attempt करना है और ये भी mathematical method का बटा बुक का ये chapter है chapter 9 और chapter 10 एक question बटा chapter 9 से आएगा a b part के साथ हर question में a b part होगा बटा आपने वो question attempt करना है जिसके दोनों parts आपको अच्छे तरीके से आते हैं तो chapter 9 या chapter 10 इन दोनों में से बटा एक-एक question आएगा और आपने एक ही question attempt करना है तो बटा इसके important chapters देख लें अगर आप इसमें गौर करें तो अगर आप method का chapter number 1 करते हैं calculus का chapter number 8 ready करते हैं बटा इसमें से आप 3, 4, 5 ready करते हैं या 6.12 ready कर लें इसमें से भी बटा आजेगा और इसमें से आप chapter 10 कर लें या chapter 9 कर लें तो basically आपके पास fourth year का जो paper pattern है बटा उसके हवाले से बहुत ही कम chapters हैं आप उनको prepare करें क्योंके 50% choice है 200 marks का ये paper आना है आपने 100 marks का attempt करना है तो chapter number 1 chapter number 8 calculus का और ये chapter number 1 mathematical method का बटा इसमें से 3, 4, 5 और अगर करना चाहते हैं तो 6.12 कर लें और इसमें से 9 करें या 10 करें बटा तो ये 4, 5 चैप्टर आप ready करें इंशाला आपके 100 marks आप गेन कर लोगे easily इस paper pattern को बटा आप अच्छे से लिखें अपनी book के first page पे staple करें क्योंके paper pattern का अगर पता हो तो 100 marks लेना बहुत आसान होता है और अगर paper pattern का पता ना हो तो 100 marks लेना बटा impossible है तो अमीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी इसको लाइक करें इसको इस पे कमेंट करें इसको दूसरे students के साथ शेयर करें बटा जिन्दगी ने साथ दिया तो next lecture में इंशाला मिलेंगे तब तब तक के लिए अल